करनाल उत्तरपरदेश हर्याना की सीमा से लगते यमना नदी में नहाने गई 6 छात्रों में से 3 छात्र नदी में डूब गई जिससे ग्रामिनों में दुख का महोल व्यापत है यह गाम बिलकुल हर्याना का आखरी गाम है नालीपार यहां से यमना नदी में नहाने के लिए लग बक 6 चातर गए थे जिन में से तीन की मोथ हो गई पूरा गाम गम में डूबा हुआ है ग्रामिनों द्वारा भी सर्च ओपरेशन चला कर डूबी हुए लड़कों को ढूणने का परियास किया जा रहा है मोके पर बड़ी संख्या में आसपास के गाउं से आकर लोगों द्वारा मदद की जा रही है बड़ी संख्या में लोग यहां मजबूद रहे इस दुगत गटना से नदी में डूबे परिशन रोते भी लगते दिखाई दे रहे है यहां हम आपको बता दे कि इन दिनों यमना का जलसर खतरे के निशान से भी उपर चल रहा है जिस से इस तरह की दुरगटनाएं हो रही है इन छात्रों की दुरगटना से ग्रामिनों में गम का महोल व्यापत है पिछले दिनों हत्नी कुन से बड़ी मात्रा में पानी यमना में छोड़ा गया था जिसमें जिला प्रशासन के नुसार जब से डैम बना है अब तक का सबसे ज़ादा पानी हत्नी कुन से यमना में छोड़ा गया है इस पानी छोड़ने से इंदरी हलके में यूपी के साथ लगते काफी गाउं प्रभावित हुए थे प्रंतु अब धीरे धीरे पानी कम हो रहा था वहीं इस दुखत गटना पर लोगों द्वारा दुख व्यक्त किया गया प्रंतु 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 प्रभावित हुए जबड़ने इस दुखत गटना प्रावित हुए ने टरभावित हुए डिपर भावित हुए JPD Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं